यह दुनिया कितनी रहा समाई है, इस बात को हम सभी अच्छे तरह से जानते हैं, हर किसी की चाहत होती है कि वे अपने जीवन गाल में सभी तरह के अलग-अलग चीजों के बारे में जान ले और उन्हें अपने आखों से देखकर विश्वास कर ले, लेकिन अपसोस की दुनि को ने जरूर ही सुना होगा, ऐसे में आज हम आपको इस रहस्माई दुनिया से जोरे कुछ रोचक तत्य के बारे में बताएंगे, जिनके बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे. फैक नमर फाइब, आपने अपने जीवन काल में एक नए एक बार उट जरूर देखा होगा, उट को डगिस्तान का जहाज भी कहा जाता है, उट एक ऐसा परानी है जो अपने एक्छानुसार नाक बंद कर सकता है और खोल भी सकता है, यही कारण है कि इस खासियत के कारण उट रेतीले दुफान में भी चल सकता है, उट को डगिस्तान का बात्सा भी कहा जाता है, फैक नमर फोर, अपने नौर्थ कोरिया के बारे में तो जरूर सुना होगा, यह देश अपने अजीव अजीव कानुनों के कारण जाना जाता है, नौर्थ कोरिया में परदूसन की मातरा काफी कम है, नौर्थ कोरिया में महिलाओ को कार चलानी की अनुमती नहीं है, वही पूर्सों को कार चलानी की अनुमती है, और केवल सरकारी अदिकारियों को, या बड़े उद्योग पती पूर्सों को है, नौर्थ कोरिया में सो में से केवल एक ही कार आपको पाई ज सबसे कॉमन चीज होती है पानी की बोतल लेकिन आपने पानी की बोतल पर एक्सपारी डेट लिखा हुगा जरूर देखा होगा लेकिन क्या आपको पता है किसी भी पानी के बोतल पर लिखी एक्सपारी डेट पानी के खराब होने की नहीं बल्कि उस बोतल की खराब होने की हो काम करते हैं भारत का समीधान एक हाथ से लिखा गया था और एक हाथ से लिखा गया एक दास्ता वेज भी है या किसी मसीन से प्रिंट नहीं किया गया था इसे प्रेम विहारी ने अपने हाथों से इटालिक स्टाइल में लिखा था और इसके पन्नो को सांती निकेतन के दो कला अपने हातों से सजाया था लेकिन कि आपको पता है कि समीधान का असली कौपी कहा रखी गई है समीधान के अंग्रेजी और हिंदी भरजन की असली कौपी संसद बवन की लाइब्रेरी में लियम के वक्स में बहुत सालों से रखी गई है फैक नमर वन कि आपको पता है कि पूलिस इस पेर को 24 गंटा सुरक्षा क्यों देती है दुनिया भर में पेर और पोधे को जीवन रक्षक माना जाता है और लगतार सभी को आसपास के वातावरन को हरा बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पेरों को लगाने पर जोर दि चोड़ते हैं माना भी ऑक्सीजन गरहन करता है और सी यो टू छोड़ता है जिस कारण इंसान और परकिर्ती के बीच ये एक मजबूत रिस्ता बन चुका है मगर भारत में ही एक ऐसा पेर है जिसकी निगरानी में लगतार सुरक्षा गाड़ 24 गंटे खरे रहते हैं निया अभर में लोगों से पेरों को बचाने की बात कही जा रही है मगर सायद किसी ने एक खास पेर के लिए सुरक्षा गाड़ को तैनात नहीं देखा होगा भारत में मद्य परदेश की रजदानी भुपाल की सालमांतरपूर की पहारी में एक अदभूत पेर लगा हुआ है इस खास पेर की निगराने के लिए 24 घंटे गाड़ सुरक्षा में रहते हैं यही नहीं इस पानी को देने के लिए पानी का एक टैंकर भी हमें से यहां खरा रहता है लगबग 100 एकर की पहारी पर लोही की जाली के अंदर इस पेर को रखा गया है इस पेर को साल 2012 में स्रिलंका क दतकालिन राष्टपती महिंद्रा राक्ष पक्षे ने लगाया था इसी कारण बहुत धर्म के अनियात्रू में भी इसका खास महत्म बना हुआ है कहते हैं कि महात्मा बुध ने इसी पेर के नीचे जीवन का ज्यान पराप्त किया था इसी कारण इसके एक पत्ते की सुखन पर भी परसासन उपाय करने लगता है यहां मध्य परदेश के समालतुन में एक पीपल के पेर का जिंदा रखने के लिए सिबरा सरकार हर साल बारा लाक रुपे खरजा करती है इस खास पेर को देखने के लिए दूर दूर से परियाटक भी देखने आते हैं